हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazaar with Ayush और दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं TTML के स्टॉक के बारे में। फ्रेंड्स अगर आप TTML में देखते हैं तो डेफिनेटली आपको देखने को मिलेगा रोज अब आप तेज़ी होती हुई देखने को मिल रही है। पहले लगातार लोअर सर्किट लग रहे थे, अब लगातार अपर सर्किट आपको लगते हुए देखने को मिल रहे हैं। देखिए बहुत कुछ इंपॉर्टेंट होता हुआ देखने को मिला है बेसिकली TTML को का अगर बारे में देखा जाए तो। सबसे पहले तो देखिए कंपनी की तरफ से डिसीजन लिया जाता है कि कंपनी इक्विटी का डाइल्यूशन करेगी जो इंटरेस्ट का है, उसके बाद कंपनी वापस से उस डिसीजन को रिव्यू करती है, फिर विड्रॉ कर लेती है इस डिसीजन को। तो बेसिकली हुआ क्या है कि स्टॉक ने देखिए बहुत बड़ा करेक्शन देख लिया है। दो सौ नब्बे रुपये से स्टॉक गिरना चालू हुआ, ऑलमोस्ट वन फिफ्टी रुपीज़ की तक आपको नीचे गिरता हुआ देखने को मिला। अब फिर से दोस्तों अगर आप देखेंगे तो रोज़ अपर सर्किट लगते हुए देखने को मिल रहे हैं, रोज़ स्टॉक आपको बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है। फिर से देखिए ये ऑलमोस्ट चांसेस प्रोबेबली यही है कि स्टॉक आपको मोर देन 175 प्लस जाता हुआ देखने को मिलेगा। अगर नतीजे और बढ़िया भी निकल के आ जाते हैं देन लगातार अपर सर्किट लगता हुआ देखने को मिलेगा। लेकिन काफ़ी कुछ मुझसे कमेंट में पूछा था कि क्या सर वापस से ढाई सौ रुपये जाता हुआ देखने को मिल सकता है क्या, यहाँ पर अभी हम खरीदारी करके चले या फिर यहाँ से कोई गिरावट बन सकती है, अगर गिरावट बन सकती है तो कहाँ से बनेगी। तो ये सारे जो क्वेश्चन है बेसिकली इसके बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो वीडियो को ज़रूर पूरा देखिएगा दोस्तों। चैनल से पहली बार अगर आप जुड़े हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक करके आप ज़रूर जाइएगा। तो फ्रेंड्स देखिए TTML में अगर आप देखेंगे तो आपको साफ-साफ देखने को मिलेगा अभी तेज़ी हो रही है और अब आपको देखने को मिलेगा लास्ट फाइव डेज में स्टॉक ऑलमोस्ट टेन परसेंट अब आपको आता हुआ देखने को मिल गया है। एंड गिरावट जो होती हुई देखने को मिली थी स्टॉक में वो होती हुई देखने को मिलती है एक सौ इकतालीस रुपये पचहत्तर पैसे तक, और अब वहाँ से दोस्तों स्टॉक में आपको एक रिवर्सल आता हुआ देखने को मिला है वन सिक्सटी फोर रुपीज़ के लेवल तक स्टॉक आता हुआ देखने को मिल गया है। सबसे पहली बात देखिए आपको समझना है कि याद रखिएगा TTML के बारे में अगर बात करें तो एक सर्किट स्टॉक है ये। इसके अंदर अगर आप देखते हैं तो नॉर्मल ट्रेडिंग होती हुई देखने को नहीं मिलती है, अगर होती भी थी तो देखिए वो बहुत दिनों पहले थी। लास्ट वन ईयर के अंदर मुझे देखिए बेसिकली वो दिन याद नहीं आता कि स्टॉक ने जिस दिन आ, कोई नॉर्मल ट्रेडिंग दिखाई होगी। स्टॉक लगातार बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है और बेसिकली देखिए वो पिछले पाँच साल का अगर मैं आपको दिखाता हूँ तो दो हज़ार परसेंट के रिटर्न स्टॉक ने डिलीवर किए, लेकिन लास्ट सिक्स मंथ्स में स्टॉक ने बेसिकली देखिए बहुत बड़ी तेज़ी दिखाई है और इन्वेस्टर्स ने यहाँ पर कह सकते हैं कि ऑलमोस्ट जिस प्रकार की यहाँ पर तेज़ी और गिरावट दोनों देखा है, वो एक जो पॉइंट था कि हाँ यहाँ पर गिरावट ज़रूरी थी, वो वाला पॉइंट जो है वो अब पूरा देखिए क्लियर हो चुका है। बिकॉज देखिए सबसे ज़्यादा जो बातें होती है मार्केट में, याद रखिएगा अगर आपके पास कोई भी स्टॉक है तो उसमें होता है एक बेस फॉर्मेशन की, बट TTML जैसे स्टॉक में देखिए कभी भी बेस यहाँ पर आपको क्रिएट होता हुआ देखने को नहीं मिल सकता है। ये बेसिकली एक न्यूज़ ड्रिवन स्टॉक है। जैसे देखिए बढ़िया खबर निकल के आती है स्टॉक के अंदर लगातार अपर सर्किट लगते हुए देखने को मिलते हैं, लगातार अपर सर्किट लगता हुआ देखने को मिलता है। और अपर सर्किट देखिए टूटता क्यों नहीं है, बिकॉज जो बायर्स होते हैं वो बेसिकली इतना पेंडिंग होते हैं कि कोई भी देखिए सेल नहीं कर सकता एक बार में इतनी स्टेक्स। तो ये देखिए सबसे बड़ी बात है जो भी आपको देखने को मिल रही है। मुझे लगता है कि देखिए TTML के अंदर जो तेज़ी हो रही है वो बेसिकली जब तक नतीजे नहीं निकल के आते तब तक होती हुई अनडाउटेडली देखने को मिलेगी।
नतीजे याद रखिएगा आठ तारीख को आते हुए देखने को मिलेंगे। एट ऑफ फेब को कंपनी के नंबर्स आते हुए देखने को मिलेंगे और नंबर्स काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। इंपॉर्टेंट क्यों रहने वाले हैं? Because याद रखिएगा ये जो अपना तेज़ी है उसको या तो ये बिल्कुल जिस प्रकार से अभी आपको करता हुआ देखने को मिल रहा है लगातार होती हुई देखने को मिलेगी, या फिर वो गिरावट का बड़ा कारण बन सकता है। अगर नंबर्स ख़राब निकल के आते हैं तो then अपर सर्किट लगता हुआ देखने को मिल सकता है। लेकिन अगर नंबर्स बड़े निकल के आ गए, because देखिए यहाँ पर कंपनी लगातार रेवेन्यू के टर्म्स में ग्रोथ दिखा रही है, इसमें कोई डाउट नहीं है। लगातार कंपनी का रेवेन्यू इन टर्म्स देखिए जिस प्रकार का ग्रोथ दिख रहा है वो बेहद शानदार है, इसमें कोई डाउट नहीं है। बट यहाँ पर कितना यहाँ पे कंपनी का देखिए रेवेन्यू आपको बढ़ता हुआ देखने को मिलता है, बट बेसिकली कितना लॉस कम होता हुआ देखने को मिलता है। देखिए कंपनी से प्रॉफिट की उम्मीद नहीं लगा सकता कोई भी, ओके। पिछली बार जब फाइनेंशियल्स अगर नंबर निकल के आए थे तो कंपनी ने ऑलमोस्ट 313 करोड़ का लॉस दिखाया था। कंपनी से अभी भी देखिए कोई प्रॉफिट की उम्मीद यहाँ पे लगा के नहीं चलेगा, बट यही है कि कंपनी का लॉस कम हो जाए। लॉस अगर कम होता हुआ देखने को मिलता है तो वो एक बहुत बड़ा रिलीफ हो सकता है इन्वेस्टर्स के लिए। देखिए 318 करोड़ का लॉस था जून 2021 में, उसके बाद देखिए वो कम होता हुआ देखने को मिला 313 करोड़ पे। लेकिन पिछले दिसंबर की बात करें तो देखिए जो लॉस था वो सिर्फ 297 करोड़ ही था। तो कंपनी ने मार्च के क्वार्टर में देखिए लॉस जो था वो कंपनी का ऑलमोस्ट आपको यहाँ पर जून के क्वार्टर में मार्च से रिलेटेड बढ़ता हुआ देखने को मिल गया था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर कंपनी का जो लॉस था वो बढ़ गया था। लेकिन अगर इस बार देखिए लॉस कम आता हुआ देखने को मिलता है, बेसिकली अगर 290 करोड़ से कम आता हुआ देखने को मिलता है लॉस, तो मुझे लगता है कि बाज़ार कोई ज़्यादा चिंता फिर करता हुआ देखने को नहीं मिलेगा। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। आज की वॉल्यूम के बारे में बात करें, आज की वॉल्यूम के बारे में बात करें फ्रेंड्स, तो वॉल्यूम ऑलमोस्ट अगर आप देखते तो दो लाख निन्यानवे हज़ार के आसपास आई है, ऑलमोस्ट तीन लाख के आसपास की वॉल्यूम है। लेकिन अभी भी देखिए जो बाइंग ऑर्डर्स है वो almost eighteen lakh sixty four thousand के आसपास आपको आते हुए देखने को मिल रहे हैं, जो अपने आप में देखिए काफ़ी ज़्यादा है। बहुत ज़्यादा आपको देखिए यहाँ पर लोग कह सकते हैं कि ऑर्डर्स लगाते हुए देखने को मिल रहे हैं, because जो गिरावट है वो डेफिनेटली हो चुकी है। लेकिन जैसे मैंने कहा एक इवेंट है जो बहुत इंपॉर्टेंट है इसके रिलेटेड, जो आठ तारीख को पता चलेगा कि नंबर्स किस प्रकार के निकल के आएंगे। अगर वो पॉजिटिव निकल के आ जाता है then definitely it's well and good, but अगर वो नहीं निकल के आता है तो वो देखिए एक बड़ा कारण हो सकता है लोअर सर्किट का। इसके ऊपर देखिए सबसे पहली बात तो क्या है कि अनुमान लगता नहीं है, अनुमान कोई लगा नहीं सकता है, because देखिए पता नहीं कि कंपनी का किस बेसिस पे नंबर्स निकल के आएंगे, किस प्रकार से दोस्तों कंपनी अपना लॉस कम करती हुई देखने को मिलेगी, कोई एक्सपेक्टेशंस यहाँ पे लगते नहीं है। इसलिए देखिए यहाँ पर आपको मैं कुछ भी अनुमान पहले से नहीं बता के चल सकता हूँ, और मैं आपको नहीं कह रहा हूँ कि देखिए बेचने के बारे में एक बार भी नहीं कहा है, बट हाँ डेफिनेटली फ्रेश पोजीशंस मैंने आपको पहले भी कहा था कि यहाँ पर बनाना अभी थोड़ा सा खतरे से खाली नहीं है, because एक दो दिन बचे। अगर देखिए दस दिन होते तो मैं आपको कह सकता था कि हाँ बाय कर लीजिए, because वहाँ से तो देखिए आप डेफिनेटली रिटर्न्स कमा लेंगे। बट अगर नंबर्स यहाँ पर आपको अच्छे आते हुए देखने को मिले तो बिल्कुल ये जो दो सौ रुपये का दो सौ रुपये का नहीं, मतलब कम से कम ढाई सौ रुपये, तीन सौ रुपये का लेवल भी काफ़ी आसानी से आपको छूता हुआ देखने को मिल जाएगा। तो कोई चिंता करने वाली बात नहीं है एज सच, बट हाँ अगर नंबर्स बढ़िया निकल के आते हैं तो ही। अब दोस्तों यहाँ पर सबसे बड़ा क्वेश्चन जो वापस से निकल के आता है कि क्या हम यहाँ पर इस स्टॉक को लॉन्ग टर्म के लिए परचेज कर सकते हैं। तो देखिए लॉन्ग टर्म के अंदर ये स्टॉक देखिए बढ़िया बन सकता है, इसमें कोई डाउट नहीं है। क्यों देखिए डाउट नहीं है, बिकॉज अगर मैं बात करता हूँ TTML के बिजनेस मॉड्यूल की, तो मुझे लगता है कि देखिए कंपनी डेफिनेटली कुछ काम करना चाह रही है एक प्लस पॉइंट्स पे। सबसे पहले तो देखिए जो लोग नहीं जानते हैं तो याद रखिएगा कंपनी का जो बिजनेस है वो बेसिकली वायर्ड और वायरलेस देखिए टेलीकम्युनिकेशन का है। मेनली देखिए इनका जो बिजनेस आता है वो वायरलेस से ज़्यादा आपको आता हुआ देखने को मिलता है और वायर्ड से कह सकते हैं ऑलमोस्ट थर्टी परसेंट के आसपास आता है। तो ये तब तक दोस्तों बिजनेस कंपनी का चलता हुआ देखने को मिलेगा। और सबसे बड़ी बात यह कि देखिए अभी फाइव जी में इनके लिए बहुत अपॉर्चुनिटी है। फाइव जी के अंदर जिस प्रकार की अपॉर्चुनिटी TTML को मिलती हुई देखने को मिलेगी वो अनडाउटेडली मैसिव रहने वाली है। एंड अगर देखिए ये कंपनी उस पॉइंट पे बढ़िया कर पाती है तो बिल्कुल बढ़िया संकेत आपको स्टॉक देता हुआ देखने को मिलेगा कि हाँ सही कर रहा है। कंपनी के मार्केट कैप भी अगर आप देखेंगे तो करीबन बत्तीस हज़ार करोड़ के आसपास ऑलमोस्ट पहुंचती हुई देखने को मिलने वाली है। बुक वैल्यू अगर आप देखते हैं तो अभी भी देखिए 95 के आसपास नेगेटिव में चलती हुई देखने को मिलती है। और अगर मैं कहता हूं कि देखिए कंपनी के अंदर आप सिर्फ एक ही पॉइंट पे पैसा डाल सकते हैं, वो है याद रखिएगा कंपनी के प्रमोटर्स की होल्डिंग। कंपनी के प्रमोटर्स की होल्डिंग ऑलमोस्ट 75% के आसपास है। याद रखिएगा प्रमोटर्स सिर्फ 75% तक की सारी अपने स्टॉक के अंदर रख सकते हैं। तो कंपनी के प्रमोटर्स के पास देखिए बेसिकली बहुत ज़्यादा हिस्सा है, इसलिए कह सकते हैं कि ऐसा कोई डरने वाली बात नहीं है। बट दोस्तों जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि यहाँ पर एफ I eyes और डी I eyes भी अब आपको धीरे धीरे करके पैसा डालते हुए देखने को मिल रहे हैं। बिकॉज हो क्या रहा है कि इस स्टॉक के अंदर पैसा तगड़ा बना है, लेकिन इस बार अगर आप देखेंगे तो एफ I eyes ने डेफिनेटली थोड़ा सा नुकसान ज़रूर झेला होगा। बिकॉज बेसिकली सितंबर से दिसंबर के क्वार्टर में जब देखिए निकल के आई थी डेट्स, तो आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पर इंक्रीज़ हुआ था एफ I S का major stake point one six से पॉइंट सेवन नाइन, यानी इस सारी काफ़ी बड़ा ही है। तो बेसिकली देखिए तेज़ी का कारण ये भी एक है कि एफ I S का पैसा आपको आता हुआ देखने को मिल रहा है, बट क्या एफ I S ने अगले क्वार्टर में पता चलेगा कि बिकवाली कर दी, तो ये बहुत बड़ा देखिए माइनस पॉइंट हो सकता है। तो ये डेफिनेटली अभी काफ़ी कुछ चीज़ें हैं जो पूरा समझना हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। बट अभी तो मैं आपको ये कह सकता हूँ कि आने वाले एक से दो दिन में स्टॉक में तेज़ी होगी। बेसिकली मंडे को देखिए ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट के स्टॉक आपको तेज़ी करता हुआ देखने को मिलेगा। ट्यूसडे को देखिए नंबर्स अगर मार्केट के आस में आ जाते हैं देन डेफिनेटली हमको मूव पता चल जाएगा, बट अगर मार्केट के आस में नहीं आते हैं तो डेफिनेटली हमको यहाँ पर कंपनी को अच्छे से देखें नंबर्स समझने पड़ेंगे। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा, अगर लगा तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल से नए जुड़े सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends for watching this video.